आज मैं आप सबों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो लेके आई हूँ। यदि आप इसे पूरी तरह से वीडियो देखते हैं तो आपकी हड्डियों और जोड़ों का दर्द ज़िंदगी में कभी नहीं होगी, कभी भी आपको कमर और घुटनों का दर्द से परेशान नहीं होना पड़ेगा।
आजकल
कमर, घुटने और जोड़ों का दर्द को ठीक करने के लिए बहुत सारी मेडिसिन खाए जा रहे हैं, दर्द तो ठीक हो जाती है लेकिन कुछ समय के लिए, उसके बाद फिर से वो रिटर्न हो जाती है।
जिससे
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके शरीर में किसी चीज़ की कमी है और वो कमी को आपको पूरा करना बहुत ज़रूरी है।
ऐसा
और ये है कैल्शियम की कमी। कैल्शियम की कमी को पूरी करने के लिए आज मैं बहुत ही आसान आसान सी छोटी छोटी चीज़ लेके आई हूँ। यदि ये सब चीज़ों का आप सेवन करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में कभी कैल्शियम की कमी नहीं होगी और आप जो भी खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा और आपको हड्डियों और जोड़ों के दर्द से कभी परेशान नहीं होना पड़ेगा। तो ये जो वीडियो आज मैं लेके आई हूँ इसे आप पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरा जानकारी मिले और आपको कभी भी जोड़ों और हड्डियों के दर्द से परेशानी ना उठाना पड़े और सौ सौ साल तक भी कभी आपको कैल्शियम की कमी ना हो। आज मैं आप सबों के साथ में शेयर करने वाली हूँ कि कैल्शियम की कमी को किस तरह से पूरा किया जाए, क्योंकि कैल्शियम शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी चीज़ होती है। ये एक प्रकार का मिनरल होता है जिसे मुख्य रूप से हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए जोड़ा जाता है। इसके अलावा भी शरीर में कैल्शियम की बहुत सारी भूमिकाएं होती है, जैसे हड्डियों को ये फ़ायदा पहुंचाने के अलावा ये मांसपेशियों और नस संबंधी गतिविधियों, दिल की धड़कनों को सामान्य रूप से चलाने आदि में भी उपयोगी होती है। जी हाँ फ्रेंड, कैल्शियम दिमाग से शरीर के दूसरे अंग के बीच में बेहतर संपर्क बनाने के लिए भी अहम भूमिका निभाती है। शरीर का 99% कैल्शियम हड्डियों और दांतों में पाया जाता है।
और बचा हुआ एक
परसेंट खून, मांसपेशियों एवं अन्य टिश्यूज में होता है। प्राकृतिक रूप से कैल्शियम कई तरह के खाद्य पदार्थों या खाने वाली वस्तुओं में पाया जाता है।
आज मैं यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगी जिससे आपको कैल्शियम की कमी बहुत ही आसानी से पूरी हो जाएगी। यदि इसमें से आप एक दो चीज़ भी खाएंगे
सेवन से आपकी कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी, आपको कोई बाहरी सप्लीमेंट भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही आसान आसान सी चीज़ें हैं। यदि ये सब चीज़ों का आप सेवन करते हैं साल तक, सौ साल तक भी कभी आपको कैल्शियम की कमी नहीं होने देगी।
नब्बे
तो चलिए हम लोग आज जानते हैं कि कैल्शियम की पूर्ति करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ खाना चाहिए होगी। तो कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए जो उपाय मैं बताने जा रही हूँ, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पूरा जानकारी मिले। तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खाई जाने वाली कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिनसे कैल्शियम बहुत अच्छी मात्रा में पाई जा सकती है। तो सबसे पहली चीज़ है दूध। ये माना जाता है कि यह हमारे शरीर को प्रतिदिन जितना कैल्शियम की ज़रूरत होती है उसका लगभग एक तिहाई हिस्सा एक गिलास दूध में पाया जाता है। साथ ही साथ दूध में प्रोटीन होती है, विटामिन ए, विटामिन डी भी पाया जाता है। इसलिए दूध का सेवन हमेशा आपको करना चाहिए
और अपने बच्चों को भी दूध का सेवन ज़रूर कराएं।
कि उन्हें आगे चल के कभी कैल्शियम की कमी ना हो। दूसरी चीज़ें जो कैल्शियम की कमी को पूर्ति करती है, पूरा करती है, वो है मछली, फिश। यदि आप मछली का सेवन करते हैं तो आपको कभी ज़िंदगी में कैल्शियम की कमी नहीं होगी।
इसमें
बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं।
तो यदि
यदि आप चाहते हैं कि आपकी कैल्शियम की कमी कभी ना हो तो इसका सेवन यानी मछली का सेवन आपको जरूर करना चाहिए। तीसरा है जो कैल्शियम की कमी को पूरा करती है वो है बादाम, जिसे आलमंड के नाम से जाना जाता है। बादाम के जगह पे यदि बादाम बहुत ज़्यादा महंगी है तो आप बादाम के जगह में मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हैं।
इसके सेवन से आपको कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं होने देती है। चौथा जो चीज़ है जो कैल्शियम को पूरा करती है वो है ऑरेंज जूस।
कैल्शियम की कमी को यदि आपको पूरा करना है तो अपनी डाइट में सुबह सुबह आप खाली पेट ऑरेंज जूस का सेवन ज़रूर कीजिए। एक कप ऑरेंज के जूस में कैल्शियम के अलावा और भी बहुत सारे विटामिन्स मौजूद होते हैं जो आप इससे प्राप्त कर सकते हैं। पांचवी चीज़ जो है कैल्शियम को पूरा करने के लिए वो है चीज़। जी हाँ फ्रेंड, ये एक डेयरी उत्पाद है जो दूध से बनाया जाता है और जैसे कि हम लोग जानते ही हैं दूध कैल्शियम का बहुत मेन स्रोत होता है फ्रेंड। तो दूध से बनी हुई चीज़ें ज़रूर आप सेवन कीजिए, जैसे पनीर हुई, चीज़ हुई, इससे भी एक बहुत अच्छी चीज़ होती है वो है टोफू। जी हाँ फ्रेंड, टोफू एक पनीर के जैसे ही प्रोडक्ट होती है, लेकिन इसमें पनीर से ज़्यादा फ़ायदा आपको मिलेगा। तो टोफू का आप यूज़ कर सकते हैं। और अगली चीज़ इसमें भी आपको कैल्शियम बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलती है।
आप योगर्ट ले सकते हैं।
ब्रोकली का सेवन कर सकते हैं। हरी पत्तीदार सब्जियों की श्रेणी में ब्रोकली कैल्शियम का बहुत ही अच्छा स्रोत माना जाता है। मुख्य रूप से पालक के बारे में कहा जाता है कि उसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हमारे शरीर उसे पचा नहीं पाता है। तो यदि आप ब्रोकली का यूज़ करेंगे तो ये आसानी से पचेगी भी और कैल्शियम भी बहुत अच्छी मात्रा में इसमें होती है। इसके अलावा आप अंजीर का सेवन कर सकते हैं, सोयाबीन का यूज़ कर सकते हैं, चिया सीड्स का यूज़ कर सकते हैं, सरसों का बीज का यूज़ कर सकते हैं। ये सभी चीज़ कैल्शियम के स्तर को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है। कैल्शियम की कमी आपको ज़िंदगी में कभी नहीं होगी यदि ये सब चीज़ों का आप सेवन करते रहेंगे। और किसी बाहरी सप्लीमेंट की भी आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मेडिसिन्स बहुत लोग लेते हैं कैल्शियम की पूर्ति के लिए, मेडिसिन खाने से बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, लेकिन ये सब आप खाएंगे तो आपको कभी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगी और साथ ही कैल्शियम की पूर्ति बहुत ही आसानी से शरीर में होते रहेगी और ज़िंदगी में कभी भी आपको हड्डियों और जोड़ों से संबंधित, घुटनों से संबंधित या फिर दांतों से संबंधित कोई प्रॉब्लम नहीं होगी या फिर कैल्शियम की कमी कभी ज़िंदगी में नहीं होगी। कमर घुटनों के दर्द से आपको कभी परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। तो मुझे विश्वास है आप सबों के लिए वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। और वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि मेरी मोटिवेशन अप रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरी इसी तरह के वीडियो पाने के लिए। Stay safe and stay healthy.